यूक्रेन का कहना है कि रूसी सैनिकों को सेवरोदोनेत्स्क सेंटर पर रूसी सैनिकों ने कब्जा कर लिया है। यूक्रेन पर कब्जे के लिए यह अब तक की सबसे भीषण लड़ाइयों में से एक है। यूक्रेन की सेना का कहना है कि सेवरोदोनेत्स्क का लगभग सत्तर फीसदी हिस्सा रूस के कब्जे में है और शहर के चारों लड़ाई जारी है। यूक्रेन सेना के मुताबिक रूसी सैनिकों के पास दो इलाकों, क्रेमिना और स्टारोबिल्स्क से अतिरिक्त हथियार और हथियारबंद वाहन मिल रहे हैं। इससे उन्हें सेवरोदोनेत्स्क को घेरने में मदद मिल रही है। इससे पहले यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि सैनिक सेवरोदोनेत्स्क की एक एक इंच जमीन के लिए लड़ रहे हैं। और राजधानी कीव से ताजा जानकारी दे रहे हैं बीबीसी संवाददाता जो इनवुड।
This is the main focal point of their assault into the Donbass.
Donbas इलाके में उनके हमले का ये मुख्य निशाना है। खबरें हैं कि शहर के अधिकतर हिस्से पर उनका कब्जा हो गया है। यूक्रेन के सैनिक उन्हें पीछे धकेलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब वो धीरे धीरे आगे बढ़ते जा रहे हैं और यूक्रेन के सैनिकों को खदेड़ रहे हैं। वो इंडस्ट्रियल एरिया में हैं और 36 घंटे पहले केमिकल प्लांट पर बम बरसाने की खबर आई थी, जहां 800 आम लोग और यूक्रेन के सैनिक मौजूद थे। तेल लीक होने से आग काफी बढ़ गई थी। सेवेरोदोनेत्स्क की हालत वाकई बहुत खराब है।
और इस जंग की शुरुआत से अब तक यूक्रेन के खारकीव में सैकड़ों आम नागरिक रूस की अंधाधुंध गोलीबारी में मारे जा चुके हैं। मानवाधिकार संस्था एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अपनी नई रिपोर्ट में रूस पर क्लस्टर बम और माइंस के लगातार इस्तेमाल करने का आरोप लगाया है और कहा है कि इस युद्ध अपराध की श्रेणी में गिना जा सकता है। हालांकि रूस का कहना है कि उसने ऐसे किसी भी हथियार का इस्तेमाल नहीं किया। देखिए खारकीव से बीबीसी संवाददाता वायर डेविस की रिपोर्ट।
इस जंग की शुरुआत से ही खारकीव शहर भीषण बमबारी का निशाना रहा है। ये बमबारी अंधाधुंध रही है और निशाने भी मनमाने तरीके से लगाए गए हैं। ये एक बड़े सरकारी अस्पताल के बाहर का दृश्य है। साल्टीवका खारकीव के उपनगरों में से एक है, जहां कोई भी इमारत सलामत नहीं बची। एमनेस्टी इंटरनेशनल का कहना है कि यहां रूसी सैनिकों ने बेकाबू रॉकेट्स दागे, जिन्होंने रिहायशी इलाकों को निशाना बनाया, जिससे सैकड़ों लोग हताहत हुए। जो बचे भाग निकले और जो लौट आए हैं उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है।
Ужасно.
ये खौफनाक था।
Ужасно, когда сидели, стреляли, на стуле подбрасывала, вместе со стулом подбрасывала.
जब रूसी सैनिक गोलियां चलाते थे, हम कुर्सी से उछल जाते थे। ये जो भी है इसे बयां करना मुश्किल है।
Там уже ощущение уже это.
सीमा से 20 मील दूर खारकीएव इस जंग की शुरुआत से ही रूस का मुख्य निशाना रहा है और उन्होंने इस शहर पर हर तरह का गोला बारूद बरसाया है, जिनमें क्लस्टर बम भी शामिल हैं, जिनके इस्तेमाल पर पाबंदी है।
The world has made these weapons illegal because they are so devastating and indiscriminate and mainly affect uh, civilians.
दुनिया में इन हथियारों को गैर कानूनी करार दिया गया है क्योंकि ये बेहद विनाशकारी हैं और आम लोगों को अंधाधुंध तरीके से निशाना बनाते हैं।
There can be no reason legally or morally to use cluster munitions in Ukraine or anywhere else.
यूक्रेन या कहीं और भी क्लस्टर बमों के इस्तेमाल की कानूनी या नैतिक कोई भी वजह नहीं हो सकती।
This demonstrates the indiscriminate destruction that cluster munitions can bring.
ये बताता है कि क्लस्टर बम किस कदर तबाही मचा सकते हैं।
A large shell explodes, casting off dozens of smaller bomblets.
क्लस्टर बम छोटे बड़े बमों का गुच्छा होते हैं जो किसी निर्धारित इलाके में फटते हैं और उनसे निकले नुकीले टुकड़े लोगों को लहूलुहान कर देते हैं।
As they then explode over a certain area, they shower people and buildings with thousands of pieces of shrapnel.
खारकीएव में बच्चों के इस अस्पताल में यही हुआ है।
In this case, Kharkiv's Children's Hospital.
रूसी क्लस्टर बमों की चपेट में आए कुछ लोगों का शहर के अस्पतालों में इलाज हो रहा है।
Ну, примерно вот, вот такая вот дырка.
रोमन ने बताया कि उनके पैर में मुट्ठी की साइज़ के बराबर छेद हुआ था। रोमन ने बताया कि उनके आसपास कई क्लस्टर बम फट रहे थे और उन्हें लग रहा था कि जान नहीं बचेगी।
И.
रीजनल मेडिकल डायरेक्टर के मुताबिक अकेले खारकीएव में ही 600 से अधिक आम लोग मारे जा चुके हैं और 1200 लोग जख्मी हुए हैं। शहर के बुनियादी ढांचे को भी ज़बरदस्त नुकसान पहुँचा है। एमनेस्टी इंटरनेशनल का कहना है कि ये सब युद्ध अपराध का हिस्सा हो सकते हैं।